नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एस डी BUDDHASEN के यूट्यूब चैनल पर। एक नई अपडेट जिसमें हम आपको बताएंगे कि ये अपडेट में क्या कहा गया है। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत की घोषणा, तेईस हजार नई भर्तियां और सैंतीस हजार पदों के लिए परीक्षा जल्द। ये अपडेट है आपके लिए कि परीक्षा जल्द होने वाली है सैंतीस हज़ार के लिए और तेईस हज़ार भर्तियों के लिए और घोषणा कर दी गई है। और क्या है खबर, नीचे देखते हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विधानसभा में विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि प्रदेश में ढाई साल में करीब एक लाख नौकरियां दी जा चुकी हैं। गहलोत वित्त और विनियोग विधेयक पर बहस का जवाब में यह बात कही। उन्होंने कहा कि नेता प्रतिपक्ष ने प्रतिपक्ष ने सदन में नौकरियों को लेकर गलत आंकड़े बताए हैं। ढाई साल में अब तक संतानवे हज़ार नौकरियां दी जा चुकी हैं। सत्रह हज़ार भर्तियों के परिणाम जारी हो चुके हैं। सैंतीस हज़ार भर्तियों की जल्द परीक्षा होगी। तेईस हज़ार नौकरियों की भर्तियों की विज्ञप्ति जल्द जारी होगी। उन्होंने कहा कि दो साल में एक लाख सत्तर हज़ार को रोजगार दिया। गहलोत ने कहा, मैंने अभी दांडी मार्च वाले दिन कहा था कि मोदी जी मोहन भागवत से सलाह कर लें, देश में साधों का नया माहौल बनाएं। छः साल में क्या हुआ उसे भूल जाइए, अब देश में साधव शांति और भाईचारे का माहौल बनाना चाहिए। देश में सद्भावना की नई शुरुआत कीजिए। उन्होंने कहा कि कैलाश मेघवाल ने जो सामाजिक न्याय की बात कही वह दिल को छू लेने वाली बात है। आज भी छुआछूत मानवता के नाम पर कलंक है। हम तो पहले से ही यही बात कहते आए हैं। उन्होंने नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया पर निशाना साधते हुए कहा कि आप मेरे यहाँ आइए या मैं आपके यहाँ आ जाऊँ, आपकी पूरी शिकायत दूर कर दूंगा। आपको झूठ भी सच की तरह बोलना आता है, लगता है जैसे आप सच बोल रहे हों। आप गुस्सा मत कीजिए, इतना अच्छा बोलते बोलते पता नहीं आपको क्या हो जाता है। कल भी ऐसा ही हुआ था। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम सबको मिलकर राजस्थान के हितों की बात करनी चाहिए। ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट योजना को राष्ट्रीय परियोजना घोषित करवाना चाहिए। वह इसका क्रेडिट मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को देने को तैयार हैं। इस अपडेट में कैनाल को भी लेकर कुछ बातें कही गई हैं और राजस्थान सीएम अशोक गहलोत ने ये तेईस हज़ार नई भर्तियों की बात की है और सैंतीस हज़ार की परीक्षा जल्द कराई जाएगी। तो ये था आज का नया अपडेट। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।